का question है एक्जाम में खुब पूछे जाते हैं इस टाइप के question तो आएए देखते हैं कहता है a man multiplied a number by 7 by 4 in a state of 3 by 5 find the percentage change in result तो देखिए 3 by 5 से किसी number को multiply करना था लेकिन 7 by 4 से multiply कर दिया तो percentage change निकालना है जब भी कभी percentage change निकालना हो तो हम उस number को x मान ले या n मान ले और फिर solve करें इसकी जुरत नहीं है हम सीधे formula में बिठा करके हम इसका answer निकाल सकते हैं तो देखिए इसको solve करने का तरीका क्या होगा वो मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले देखिए जो correct ratio होना चाहिए था 3 by 5 multiply करना था और multiply कर दिया 7 by 4 से तो यहाँ पर हम क्या करेंगे solve करने के लिए यह है हमारा fraction में है तो हम क्या करेंगे इसका हम 5 और 4 का LCM ले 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 इससे होगा क्या कि यह denominator की जो संख्या 5 है या 4 है वो cancel out हो जाएगी तो 5 और 4 का LCM कितना हो जाएगा 20 हो जाएगा 20 हो जाएगा तो 3 by 5 को हम 20 से multiply कर दें और 7 by 4 को भी 20 से multiply कर दें तो यह क्या आजाएगा यह 12 हो जाएगा और यह 7 by 4 को 20 से multiply करेंगे तो यह 35 हो जाएगा तो देखिए करेक्ट तो होना चाहिए था 12 लेकिन 7 by 4 से multiply किया गलत ratio से multiply किया तो आ रहा है 35 यानि कि कितने का change आ रहा है 35 माइनस 12 35 माइनस 12 यानि 23 यूनिट का change आ रहा है लेकिन यह यूनिट क्या है इंक्रीज है इंक्रीज हुआ है जो गलत multiplication के करण इतना यूनिट इंक्रीज हुआ है तो original वाले पे हम निकालेंगे original वाला क्या था correct जो ratio वो 12 था तो denominator में वो 12 होगा multiplied by 100 कितना आ रहा है 191.6% कौन सा option correct होगा 192 यह approximate value यहाँ पे आप देखेंगे तो यह option is correct तो इस प्रकार से हम निकालते हैं हम ऐसे भी निकाल सकते थे जैसे ही यह percentage change निकालना है तो 7 by 4 minus 3 by 5 upon 3 by 5 multiplied by 100 ऐसे करके निकालते हैं लेकिन थोड़ा यह calculation lengthy हो जाता और इस तरह से हम क्या करें denominator की संख्या को हटाने के लिए LCM ले ले उसको multiply कर दें फिर दोनों का difference निकाल दें और जो original number आ रहा है उससे divide करके 100 से multiply कर दें तो यह जो percentage बहुत easily आ जाएगा इसलिए हमने यह approach apply किया है अब आएए हम दूसरे question को देखते हैं second question कहता है student multiplies a number by 4 by 5 instead of 5 by 4 what is the percentage error in the calculation देखिए दोस्तों आपको मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि पिछले देर साल से vacancies और यह सब भी चीजे recruitment process लगभग बंदसा परा है इस कोरोना के चलते लेकिन आप लोग optimistic रखिए अपनी तयारी जारी रखिए क्योंकि यह जैसे ही कोरोना यह अभी कम हो रहा है जैसे unlock की प्रकिरिया शुरू होगी vaccination तेजी से चल रहा है तो आप देखेंगे कि recruitment process जो पिछले दो सालों से hold पड़ा है वो काफी तेजी से होगा इसमें जिन लोगों की preparation होगी अच्छी वो definitely select हो जाएंगे इसलिए आप लोग optimistic रहें तैयारी अच्छे से करते रहें यहां भी हम वही approach अपनाई करेंगे multiply करना था multiply कर दिया उसने 4 by 5 से जबकि उसको करना क्या था 5 by 4 से multiply करना था तो correct ratio तो 5 by 4 है और wrongly multiplied ratio क्या है 4 by 5 है तो हम denominator की संख्या हटाने के लिए क्या करें 4 और 5 का LCM ले ले और उससे multiply कर दे 4 और 5 का LCM 20 आया इन ratios में multiply कर दिया यह आया 25 यह क्या है यह correct वाला है और wrongly वाला क्या है इसको 20 से multiply किया 4 by 5 को 16 आया तो difference कितना आया? difference आया 9 unit तो दोस्तों, sorry यहाँ पे यह 23 नहीं होना चाहिए यहाँ पे 9 unit decrease in 9 unit यह 23 नहीं होगा यह 9 unit होगा तो यह क्या होगा? 25 minus 16 यह 9 unit का decrease हो गया 25 होना चाहिए था और हमने जो गलत multiply किया उसके कारण 16 आया तो decrease in units कितने है? 9 units तो percentage क्या हो जाएगा? 9 अपन originally होना क्या चाहिए था correct? 25 multiplied by 100 यह आएगा 36 तो हमारा answer क्या होगा? 36% होगा तो इस प्रकार के question को हम ऐसे ही करते हैं यह ज्यादा better approach है आप ऐसे भी कर सकते हैं 5 by 4 minus 4 by 5 upon 5 by 4 multiplied by 100 और फिर उससे क्या करें? उससे भी आप percentage निकाल सकते हैं कभी कभी calculation लेंदी हो जाते हैं इसलिए हमें LCM approach यूज करते हैं इससे क्या है? digits में convert हो जाता है fraction हट जाता है इससे यह fraction हट जाएगा यह integer के form में नंबर के form में आ जाएगा और उससे क्या है? बहुत आसानी से percentage निकल आएगा थैंक्यू आप हमारी चैनल रागवमेच को सब्सक्राइब करें थैंक्यू वेरी मच